Hi guys और welcome back to my channel. So काफ़ी टाइम बाद आज मैं आप लोगों के साथ ये मेकअप वीडियो शेयर कर रही हूँ, जो कि है ब्यूटीफुल सा Purple makeup look, जो कि आप अपने किसी भी Purpleoutfit के साथ कैरी कर सकते हैं। You know festival का टाइम आने वाला है, शादियों का टाइम आने वाला है और इस कोरोना में आप बाहर जाके मेकअप कराएं, इट्स नॉट सेफ। ऐसे में आप अपने घर पर ही ईजिली मेकअप कर सकते हैं। एक एक स्टेप मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और हाँ, चैनल में नए आए हैं तो Subscribe भी ज़रूर कर लें, साथ ही साथ घंटी को ज़रूर दबा दें जिससे आपको वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। So without wasting any time let's roll the video. तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पर्ल एलिमिनेटिंग हाइलाइटर बेस लगाया है, जो कि है, अ, स्विस ब्यूटी का, और उसे अच्छे से अपने फेस पे लगाने के बाद एंड आप इसका ग्लो देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा ग्लो आता है। और उसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ प्राइमर, ये है ब्लू हेवन का प्राइमर। उसे अपने पूरे फेस पे अप्लाई करने के बाद नेक्स्ट मैं यहाँ पे फाउंडेशन अप्लाई करूँगी। प्राइमर इसलिए अप्लाई किया जिससे हमारा जो फाउंडेशन है वो अच्छे से ब्लेंड हो जाए और कुछ भी, अ, लाइन ना लगे आपके फेस पे और बिल्कुल फेस ड्यूई सा फिनिश आपको मिले फेस पे। तो इस तरह से आप एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लेंगे। अच्छे से टाइम लेके आप करिए, बट मेकअप आप अच्छा करिए। और उसके बाद मैं अपनी आईब्रोज़ को फिल इन करूँगी। आईब्रोज़ के लिए मैं यहाँ पे एक ब्लैक आई शेडो ही है, उससे ही मैं फिल इन कर रही हूँ। ब्लैक एंड ब्राउन को मिक्स करके मैं यहाँ पे अपनी आईब्रोज़ को फिल इन करूँगी। इस तरह से अगर आप, अ, आईब्रोज़ को फिल इन करते हैं तो बहुत ही नेचुरल लगता है। अगर आप पाउडर से फिल इन करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है पेंसिल से ज़्यादा बेटर रहता है आप आई शेडोज़ से अपने आईब्रोज़ को फिल इन करें। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे अपने आईब्रोज़ को सेट कर लिया और अब उसे थोड़ा सा और डिफाइन एंड इन्हेंस करने के लिए मैं यहाँ पे कंसीलर से क्लीन कर लूँगी, जिससे अगर आपकी आईब्रोज़ शेप में नहीं है, आप पार्लर नहीं जा पाए हैं, तो आप इस तरह से अपने आईब्रोज़ को बहुत अच्छा शेप दे सकते हैं। आप डिफरेंस देख सकते हैं इस टाइम पे मैंने कंसीलर से जब सेट किया तो दोनों आईब्रोज़ में डिफरेंस था। एंड then मैं यहाँ पे सबसे पहले एक पीच शेड ले शेड ले करके अपनी पूरी आईलिड्स पे ब्लेंड कर लूँगी, बस as a transition shade. As a transition shade मैं यहाँ पे, अ, पीच शेड यूज़ कर रही हूँ, बहुत ही लाइट है। एंड अब आते हैं ये ट्वेंटी समथिंग का कलरफुल आई शेडो पैलेट लेकर के, पिंक शेड लेकर के अपने आईज़ के आउटर कॉर्नर पे मैं यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ। थोड़ा सा इसे ब्लेंड करते करते हमें अपने आउटर कॉर्नर पे ले जाना है एंड थोड़ा सा अपनी बाहरी एरिया पे भी ले जाना है और उसे ब्लेंड करते हुए अपने इनर कॉर्नर तक ले आना है। आप इस तरह से देख सकते हैं, थोड़ा टाइम टेकिंग ज़रूर है, लेकिन आपको एक अच्छा आई मेकअप मिलेगा।
तो इस तरह से आप करेंगे तो बहुत ही ईजिली आपका आई मेकअप हो जाएगा एंड फिनिश भी बहुत अच्छी आएगी। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा कलर ले लेकर ब्लेंड कर रही हूँ। और अब आते हैं Purple शेड, जो कि हमारी आँखों को और ज़्यादा खूबसूरत दिखाएगा। तो Purple शेड ले करके मैं अपने इनर कॉर्नर पे, अपने आईलिड्स के इनर कॉर्नर पे हाफ पे मैं यहाँ पे Purple शेड अप्लाई करूँगी। तो इस तरह से यहाँ पे ये शेड जो है काफ़ी पिगमेंटेड तो है, लेकिन ब्रश में ये अच्छे से नहीं हो पा रहा है ब्रश से। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे बहुत थोड़ा थोड़ा करके, एंड ये है एन वाई बे का सिंगल आई शेडो पैलेट जो कि एक शिमर शेड है। तो थोड़ा सा अपनी आँखों को ब्राइट अप दिखाने के लिए मैं यहाँ पे शिमर शेड भी अप्लाई कर ली हूँ। उसी Purple के ऊपर Purple शिमरी शेड भी अप्लाई कर लेंगे ना तो और ज़्यादा खूबसूरत दिखता है। एंड ये बहुत ज़्यादा डार्क भी था। और उसके बाद लोअर लैश लाइन को हम भूल नहीं सकते हैं, क्योंकि हमारी आंखें तब तक तो खूबसूरत दिखेंगी नहीं जब तक फुल आप लोअर लैसेस को भी फिल इन नहीं करते हैं। तो यहाँ पे वही शेड जो मैंने आईलिड्स के लिए यूज़ किया, pink and purple, pink and purple जो ब्रश में ही लगा है ना, वही केवल ले करके ना मैं अपने लोअर लैसेस पे ब्लेंड कर लूँगी ब्रश से। एंड थोड़ा सा बेकिंग करेंगे अपने हाईलाइटिंग प्लेसेस को और ज़्यादा हाईलाइट दिखाने के लिए। और यहाँ पे मैं लूज़ पाउडर से आप यहाँ पे कर रही हूँ। एंड अब यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा कॉन्टोरिंग करूँगी। ये एन वाई बे का स्टिक कंसीलर है जो कि ब्राउन शेड में है और इससे बहुत ही अच्छे से कॉन्टोरिंग हो जाती है एंड बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल भी है। तो यहाँ पे मैं एक ब्रश की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लूँगी। इस तरह से आप देख सकते हैं बहुत ही ईजिली ब्लेंड हो जाता है। इसमें कई शेड्स आते हैं आपके डार्कनेस को हाइड करने के लिए, कॉन्टोरिंग करने के लिए, बेस के लिए कई शेड्स हैं, तो आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं अपने नोज़ को भी कॉन्टोर कर लूँगी। एंड उसके बाद अब मैं यहाँ पे अपने पाउडर को फिनिश ऑफ कर दूँगी, अच्छे से क्लीन कर दूँगी। जितना भी यहाँ पे मैंने लूज़ पाउडर लगाया था उसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। एंड then आप देख सकते हैं बेस काफ़ी अच्छे से हो गया है। और अब आते हैं थोड़ा सा ब्लश अप्लाई करेंगे। ये एक थोड़ा सा शिमरी ब्लश है, थोड़ा सा शिमर के पार्टिकल्स हैं इसमें ट्वेंटी समथिंग का, बट मुझे बिल्कुल भी पिगमेंटेड नहीं लगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ, फिर भी अच्छे से ब्रश में नहीं आ रहा। तो मैंने एक आई शेडो पैलेट से ही पिंक शेड ले करके उसे अपने एज अ ब्लश यूज़ कर लिया। और अब यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे हाइलाइटर। अब भाई फंक्शंस हैं, शादियाँ हैं, तो चमकना तो ज़रूरी है ना, तो थोड़ा सा हाइलाइटर। एंड then उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई करूँगी आईलाइनर। ये भी एन वाई बे का आईलाइनर है, बट ये वाटरप्रूफ नहीं है। अगर आपको यूज़ करना है तो आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आई थिंक ये सिक्सटी या सेवेंटी रुपीज़ में आपको ये आईलाइनर मिल जाएगा और बहुत ही अच्छी फिनिश देता है। और उसके बाद मस्कारा मस्कारा के बाद मैं यहाँ पे अपनी ब्राउबोन्स को थोड़ा सा हाईलाइट करूँगी और थोड़ा सा अपनी अगेन अपनी नोज़ को हाईलाइट करूँगी, टिप ऑफ द नोज़ जो कि सबसे ज़्यादा चमकना ज़रूरी है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। एंड थोड़ा सा अपने इनर कॉर्नर पे हाइलाइटर को अप्लाई करूँगी। एंड अब आते हैं लिपस्टिक पे। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लाइट Purple शेड लेकर के आउटलाइन की है केवल अपने लिपस्टिक की। आप चाहें तो डायरेक्ट इसको अपने एज अ लिपस्टिक भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ आउटलाइन की है क्योंकि मुझे थोड़ा सा लाइट शेड चाहिए था, बट बिल्कुल मोनोक्रोमेटिक लुक जैसा नहीं चाहिए था। तो मैंने यहाँ पे ये वेट एंड वाइल्ड का कोरल करप्शन शेड लेकर के इसे अच्छे से अपने लिप्स पे अप्लाई कर लिया है। देन उसके बाद मैं यहाँ पे एक सिल्वर शेड लेकर के एज अ काजल अप्लाई कर रही हूँ। इनफैक्ट ये काजल ही है। And here is my final finish look. Hope ye video आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं ये लुक आपको कैसा लगा। एंड चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ SUBSCRIBE कर लें। अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.